धौलपूर नाम के एक गाउ में तुलसी नाम के एक औरत रहा करती थी वो एक चोड थी सड़क पर भीग मांग रहे है बच्चों को उठा कर वो बेचा करती और कमाया करती इसी तरह कई धनवान लोगों के बच्चों को भी बेच कर उसने पैसे कमाय थे हर रोस की तरह वो एक दिन भिक्षा मांग रही थी भगवान के नाम पे कुछ दे दो बाबा, बाबा भगवान के नाम पे कुछ दे दो इस तरह आते जाते रहे लोगों को वो भीक मांगने लगी इतने में वहाँ पर बालो और केटी नाम के भाई भहन आते हैं उन बच्चों को देख तुलसी ने मन हे मन सोचा अरे वाँ, सही समय पर मिल गई है ऐसा सोचकर वो बच्चों के पास गई, उनसे प्यार से बात करने लगी बच्चों, तुम्हें देखकर लगता है तुमने बहुत देर से कुछ खाया नहीं भूख लगी है तुम्हें ऐसा तुलसी के पुछने पर दोनों ही बच्चों ने कहा कि हाँ उन्हें भूख लगी है तो ठीक है, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें खाना देती हूँ तुलसी ने बच्चों को ऐसे कहा और एक पेड के पास ले गई तुलसी ने उन दोनों ही बच्चों को खाना दिया वे दोनों उसे तुरुप्त होकर खाने लगे फिर तुलसी ने उनसे पुछा क्या तुम्हारा कोई नहीं? तुलसी के ऐसा पुछने पर दोनों ही बच्चों ने कहा हाँ, हमारा कोई नहीं है हमारे माबब के मरनी के बाद हमारे नानी ने हमें पाला हाल ही में वो बीमार होकर जल बसी हमें कुछ नहीं सोजा इसलिए हम ऐसे भीग मांग रहे हैं उन दोनों बच्चों की बात सुनकर तुलसी ने कहा कोई बात नहीं तुम लोग मेरे साथ चलो मैं तुम्हारा अच्छे से ध्यान रखूंगी तुलसी के ऐसा कहने पर दोनों बच्चे खोशकर उसके साथ चल देते हैं तुलसी दोनों ही बच्चों को लेकर अपने घर चली गई और उनका ध्यान रखने लगी वो राद पीट जाती है अगली सुबह तुलसी किसी से फोन पर बात कर रही थी मैंने कहा ना मेरे घर आईए मेरे पास दो बच्चे हैं लेकिन हर बार आप मुझे कम पैसे देते हो और आप लाखों में कमाती है देख लीजे इस बार अगर मुझे कम पैसे मिले तो मैं बच्चे नहीं बेचूंगी ऐसा कहकर तुलसे ने फोन कार्ट दिया बच्चे खरीदने वाली के साथ तुलसी की बहस हो जाती है उन दोनों में इस बात को लेकर तू-तू-में होती है राधा जी मैंने कहा ना मैं कम पैसों में बच्चे नहीं बेचूंगी मुझे ने बेचकर अगर तुमने किसी और को बच्चे बेचे तो मैं पोलिस को इतला कर दूंगी राधा की ऐसे बाते सुन तुलसी को घुसा आया अब तक तो मैंने ये नहीं सोचा था पर तुमने अच्छा सुझाओ दिया, बच्चों को किड्नाप करने पर मुझे भी समान पैसे मिलने चाहिए, वरना तुम्हारी सचाई भी बता दूँगी। ऐसे तुलसी ने कहा, इसके बाद उन दोनों में बहसबाजी चलने लगी। रादा बड़े घुसे में, मैं तुम्हें देख लूँगी, ऐसा कहकर वहाँ से चले जाती है। कुछ दिन ऐसे ही बीते। कीरती और बालू तुलसी के साथ रहते रहते उनका उससे लगाओ होने लगा। तुलसी भी बच्चों का अच्छा से ध्यान रखने लगी। तभी राधा वहाँ पर आई। और उन दोनों ही बच्चों को जबरदस्ति ले जाने की कोशिश करने लगी। जब तक मेरी जान में जान है मैं इन दोनों बच्चों को कुछ नहीं होने दूँगी। अब तक तो मैंने बहुत बाप किये। इन दोनों को बचा कर मैं उनका प्राइस चित करूँगी। ऐसा कहकर तुलसी ने उन्हें रोका, राधा को बहुत घुसा आया, तुम जिन्दा बचोगी तब न, तुम्हें जीते जी मार कर इन बच्चों को में ले कर जाओंगी, तुम देखती रहना. ऐसा करकर राधा ने तुलसी के सर पर जोर से डंडा मारा वो मौके पर ही चल बसी बच्चे उसके पास बटकर रोए जा रहें थे मा, मा यो चिलाते होए रो रहे थे ये तुमने क्या किया? हमारी मा को मार दाला? ये बात हम बुलिस को बता को तुम्हें जेल में डलवाएंगे ऐसा करकर किर्टी वहां से दोड़ने लगी तुरंत राधा ने उसका रास्ता रोका कहां दोड़ी जा रही हो? अगर तुमने ये बात किसी को बताई तो मैं तुम्हारे भाई को मार डालूंगी राधा के ऐसा कहने पर भी जब किर्टी नहीं मानी तो उसने बालो को उठाया और आग के पास ले गई अब बताओ सच को छुपा कर रखोगी या मार डालू तुम्हारे भाई को ऐसा कहकर उसके भाई को माने की कोशिश करती है किर्टी चिला कर उसे रुखने के लिए कहती है ठीक है हम किसी को नहीं बताएंगी कि आपने उनकी हत्या की किर्टी के ऐसा कहने पर राधा जोर से हसी और उन दोनों बच्चों को बांद कर वहां से ले गई वहां क्या हुआ था या किसी को बता नहीं चला उन दोनों बचों को ले जाकर राधा ने उनसे घर के काम करवाए और हर समय उनकी पिटाई करती थी कुछ दिनवाद सोय हुए दोनों बचों में से कीर्टी को उसने किसी को बेश दिया अगली सुबहा बालू अपने दीदी के लिए ढूनता रहा पर केटी का कहीं पता ना चलने पर वो रोने लगा राधा आंटी मेरी दीदी कहा है राधा उसकी तरफ घुस्से से देखने लगी तुम्हारी और तुम्हारी दीदी की क्या मैं पहरेदार हूँ ऐसा कहकर उसने बालू की पिटाई की कुछ समय बाद वहाँ पर एक आदमी आया और उसने बालू को देखा मुझे ये लड़का चाहिए उस आदमी के ऐसा पूछने पर राधा ने कहा पच्चीस लाग दो और ले जाओ उस आदमी ने वो रखम दी और बालू को लिए वहाँ से चल दिया बेचारे दोनों भाई बहन इस तरह पिछर जाते हैं वो कभी साथ में ना मिल पाए ऐसे दूर हो जाते हैं वो एक दुसरे को याद करते हुए वहाँ पर मुश्किल काम करने लगते हैं भगवान जी मुझे मेरे दीदी से मिला दो मुझे मेरे भाई से मिला दो वो दोनों यू रोते हुए भगवान से प्राधना करते हैं अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और कमेंट करना और ऐसे इंटरस्टिंग स्टोरिस के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करना थैंक यू फर वाचिंग और बालू और दूसरी पत्नी से पवन जन्मा था इसलिए ये भेट था फिर आया वो दिन जब रमेश और उनके पत्नी के बरसी थी घर के सभी सद्रसों ने उनके तस्वीर के सामने बैठकर उन्हें वस्त्राटपन किये तब पवन ने कहा भाईया भावी आपकी कमी बहुत खलती है हमें आपकी बहुत याद आती है काश ऐसा होता कि भगवान आपको हमसे दूर न करते ऐसा कहकर वे सभी रो रहे थे हाँ हाँ बस भी कर कीर्थी और बालू भी रोए जा रहे थे पवन के पिता भी बहुत रो रहे थे कुछ समय बाद पुश्पा ने अपने बेटे से कहा बेटा पवन तो शादी कब करेगा मैं तेरी शादी देखकर मैं तेरी शादी देखकर दुनिया से जाना चाती हूँ मा मैं शादी नहीं करना चाता कीर्थी और बालू को मैं अपने बच्चों जैसे देखता हूँ अगर मैं किसी से शादी कर लूँ और वो इन बच्चों का ठीक से ध्यान न रखे तो भाईया भावी के आत्मा को शान्ती नहीं मिलेगी बेटे की ऐसी बाते सुनकर मा चौँक गई और उसने कहा बेटा ये तो क्या कह रहा है बच्चों को संभालने के लिए मैं हूँ ना उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी मेरी बात सुन और तो शादी कर ले मा तुम्हारी भी उम्र हो चली है तुम कब तक संभाल लोगी शादी के लिए मुझ पर कोई दबाव मड़ा लिए मा बहुत दुखी हुई वो रात बीच आती है अगली सुबह पवन शहर के लिए निकल गया और सूर्यकांद किसी काम से बाजार चले गए घर पर दादी बच्चों की और घुसे से देखते हुए कहती है सुनो बच्चों मेरे साथ नदी पर चलो वहाँ कपड़े धोने है बच्चों ने दादी की बात मानी और कपड़े लिए उसके साथ नदी पहुँचे दादी ने चारा और देखा वहाँ कोई नहीं था बालू, किर्टी तुम दोनों भी पानी में उतर जाओ दादी ने उन दोनों को भी पानी में आने के लिए कहा और उन्हें पानी में डुबा कर मारने के कोशिश करती रही दादी मा, आप क्या कर रहे हो? हम सास नहीं ले पा रहे थे ऐसे रोधे हुए चिलाने लगे उस पर पुश्पा ने कहा मैंने पैसे देकर तुम दोनों के माबाप को मरवाने लगाया पता है क्यूँ? क्यूंकि ये करोडों की जायदाद मेरे बेटे पवन के नाम हो जाए पर वो है कि तुम दोनों के लिए शादी नहीं करना चाता तुम दोनों उसकी शादी में रोड़ा बने हो ये सब वहाँ खड़े एक विक्ति ने देख लिया, वो घबराते हुए तुरंट सूर्यकांद के पास पहुँचा, वहाँ पहुँच कर उसने सूर्यकांद को सारी बात बताई, सूर्यकांद वहाँ से दोड़ कर नदी के पास पहुँचा अरे ओ पुश्पा, तुम क्या कर रही हो बच्चों के साथ? वो बौकला कर कहती है, जी मैं, मैं तो कुछ नहीं कर रही थी कीर्थी और बालू तुरंट बाहर निकले और कीर्थी ने कहा दादाजी, दादाजी, दादी हमें बाना चाहती थी उन्होंने कहा कि उन्होंनों ही मेरे ममी पपा को भी मरवाया था ऐसे बच्चोंने रोते हुए सारी बात बताई, ये बात सुन सूर्यकांत पुश्पा को घुस्से से देखने लगा पुश्पा घबरा कर वहां से भाग कर घर चली जाती है कुछ देर बाद तीनों घर पहुंचते हैं अरियो क्रूर औरत क्या तुम्हारी मती मारी गई थी कि तुमने मेरे बेटे बहो को मरवा दिया अगर तुम्हें पैसे चाहिए थे तो तुम मुझे बता देती वैसे भी क्या तुम नहीं जानती कि मेरी सारी दौलत पवन के नाम है बड़े बेटे ने तो एक फुटी कौडी नहीं ली थी उसने जो कमाया मेहनत से कमाया ऐसे उसने पुषपा से कहा अब तुम तीनों मेरी सच्चाई जान चुके हो ये बात मेरे बेटे पवन को नहीं पता चलनी चाहिए ये बात तुम तीनों के साथ ही दफन होनी चाहिए पुषपा ने तुरंट एक छुरी लाई और बच्चों पे वार करना चाहा तब सूर्यकान बच्चों तुम यहां से भाग जाओ बच्चे वहां से भाग निकले सूर्यकान भी उनके साथ भाग निकला वे तीनों आगे तो उनके पीछे-पीछे पुषपा दोड रही थी सूर्यकान ने तुरंट उन दोनों बच्चों को एक गाड़ी में बिठा दिया इससे पहले कि सूरेकांद गाड़ी में चड़ते, गाड़ी निकल चुकी, जिससे वो नीचे गिर गया दूसरी और पुश्पा के पीछे से एक गाड़ी आकर उसे टकरा गई पुश्पा की मौके पर ही मौत हो गई उसे देख सूरेकांद ने कहा तेरे पाप का घड़ा भर गया था, इसलिए भगवान ने तुझे बुला लिया हे भगवान, मेरे पोता पोती को सुरक्षित रखना ऐसे उसने भगवान से प्रार्थ ना की, वो रात इसी तरह बीद गई अगले दिन पवन घर पहुँचा, उसके पिता ने उसको सारी बात बता दी ये सुनकर मैंने कभी नहीं सोचा था कि मा ऐसा करेगी पापा, कीर्थी और बालू का कहीं पता चला उस पर पापा ने कहा कहीं पता नहीं चला बेटा उस दिन से वे दोनों बच्चों को ढोड़ने के काम में लग गए कुछ दिन गुजर गए वे दोनों ही बच्चे उस गाड़ी में एक नई जगे पहुंचे जगे नहीं, भाशा नहीं वो दोनों कुछ समझ नहीं पा रहे थे वे दोनों आनाधों की तरह हातों से इशारा कर लोगों से भीग मांगने लगे वे दोनों वहाँ पर उन्हें जो भी मिलता उसमें मिल पाट कर अपना पेट भर कर अपना गुजारा कर रहे थे उनके दादा जी और चाचा हर जगे उन्हें ढूनने की कोशिश कर रहे थे हम भी भगवान से प्राथना करते हैं कि कभी न कभी ये दुनों बच्चे अपने घर वालों से मिल जाए